दूस्तों सत्तर और अस्ती के दशक की मासून से दिखने वाले अभिनेतरी शर्मिला टैगोर को कौन नहीं जानता जिनकी मासूनियत ने लाखों दिलों को अपना दिवाना बना लिया था साथी बॉलिविड में एक अलग उचाई पर इन्होंने अपने पहचान बनाई शर्मिला टैगोर की जूड़ी हर एक एक्टर के साथ खुब कमाल दिखाती थी लेकिन खुबसूरत और मासून से दिखने वाली ये अभिनेतरी अब फिल्मों से गायब है और अब फिल्मों में नजर नहीं आती तो कहां गई शर्मिला टैगोर? क्या करती है? कैसे दिखती है? ये सबी बाते जानने के लिए आप हमारे वीडियो के एंड तक बने रहें और साथ शर्मिला टैगोर की खुबचूरते के लिए वीडियो को लाइक करना न भूले दूस्तों श्रमीला टैगूर का जन 8 दिसंबर को 1946 में हैदराबाद के एक बंगोली परिवार में हुआ वैसो तो श्रमीला फिल्मों में काम नहीं करना चाहती थी लेकिन जब उनको फिल्मों के आफर आए तो वो फिल्मों में काम करने से मना भी नहीं कर पाई और महज 13 साल के उम्र में सत्यजीत रॉय की फिल्म अपूर संसार में लीड अक्टर्स के रूप में काम उनने शुरू कर दिया इस फिल्म में उनके बेहतुरीन अभिना के चलते ये बहुती जल्द फेमस हो गई जिसके बाद निर्देशिकों ने उनने फिल्मों में काम करने के आफर देने शुरू कर दिये जिसके बाद उनने देव नायक जैसी फिल्मों में काम किया और जल्द ही श्रमीला पूरी दुनिया में फेमस हो गई उनकी popularity को देखकर हर कोई director इनके साथ काम करना चाहता था साथ इनकी जोड़ी राजेश खन्ना के साथ होग पसंद की जाती थी श्रमीला, अमिता बच्चन, भरमेंद्र, शमीखपूर जैसे कई बड़े अभिनेताओं के साथ भी काम कर चुकी है जिस दौर में सभी अभिनेत्रिया सिर्पर पल्लू रखकर फिल्मों में काम किया गरती थी वहीं श्रमीला ने छोटे-छोटे कपड़े महन कर दर्शकों का दिल जीता लेकिन श्रमीला को प्यार हुआ भारतिय क्रिकेटर नवाब पटाओदी से और 1968 को उन्होंने शादी कर ली और उन्होंने अपना नाम बदल कर आईशा सुल्तान रख दिया और बन गई नवाब खानदान की बहू शादी के बाद भी उन्होंने फिल्मों में काम करना नहीं छोड़ा और एक के बाद एक सूपरेट फिल्में बॉलिवड को देती चली गई शादी के बाद वो सैफ अलिखान, सारा अलिखान और सोहा अलिखान की मा बनी लेकिन सतर साल की उम्र में ही उनके पती की मौत हो गई उसके बाद वो बहुत कम फिल्मों में नजर आई आज अपने बच्चों के साथ अपने खुशाल जिन्दगी जी रही है और अपने दौर में अपने अदाओं से सब को घायल करने वाली ये अभिनेत्री वक्त के साथ बहुत बदल चुकी है जो कि आप इनकी आज के तस्विरों में साब देख सकते हैं तो दोस्तों आपको इनका भिनेक कौन से फिल्म में बेहतर लगता है आप हमें कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथी बॉलिवड के गुम नाम सितारों के बारे में जानने के लिए